हूँ। मेरा नाम रवि है और मैं पेशे से एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ। मेरी हाइट पाँच फीट ग्यारह इंच है और शरीर एकदम कसरती है। चेहरे पर रणवीर सिंह जैसी दाढ़ी और स्टेमिना राहुल द्रविड़ जैसा। ऑफिस की और आसपास की काफ़ी लड़कियों के साथ क्रिकेट खेल चुका हूँ। उनके साथ खेलने में आनंद तो बहुत आता है, लेकिन तब भी मेरा मानना है कि किसी अनुभवी के साथ खेल करने का मज़ा ही अलग है। मैं आज आपको एक भाभी की कहानी सुना रहा हूँ। यह बात तीन साल पहले की है। मैं नोएडा में जॉब करता था। मैं नोएडा में एक पीजी में रहता था। पीजी में खाना बनाने का झंझट नहीं होता, इसलिए मैंने फ्लैट नहीं लिया था। मेरे पीजी के पीछे ही सामुदायिक पार्क था। उस पार्क में सब उम्र के लोग आते थे। बुजुर्ग आदमी, औरतें, छोटे लड़के लड़कियां, पति पत्नी, प्रेमी, घरेलू महिलाएं और कुछ ऐसी भी महिलाएं आती थी जिन्हें अपना शरीर सही रखना होता था। ऑफिस के बाद मेरा रोजाना का रूटीन पार्क में जाकर कसरत करने का था। मैं क्रिकेट में काफ़ी आगे तक खेल चुका हूँ, तो मुझे लगातार कठिन कसरत करने में बिल्कुल दिक्कत नहीं होती थी और मैं उस पार्क के 25 चक्कर आराम से लगा लेता था। उस दिन पार्क में मेरा पहला दिन था तो मैंने ज़्यादा इधर-उधर ध्यान नहीं दिया। जल्दी जल्दी अपनी कसरत निपटाई और अंडे खाने चला गया। लगभग एक हफ्ता ऐसे ही निकल गया। अब मैं वहां के वातावरण के हिसाब से भी ढल गया था, इसलिए अब कट स्लीव की टी शर्ट पहनकर जाने लग गया था। मैं जब भी पार्क जाता तो कुछ औरतें, लड़कियां मेरी ओर देखती रहती थी। मुझे पता था कि मैं आकर्षक लगता हूँ, लेकिन ऐसे जाते ही तो किसी को क्रिकेट खेलने के लिए नहीं पूछ सकता। दूसरा यह कि मुझे उसी जगह रहना था और सब वहीं रहते थे तो कुछ लफड़ा भी हो सकता था, इसलिए मैंने उन पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया। एक दिन जब मैं पार्क में जाने लगा तो एक शादीशुदा महिला मेरे साथ ही पार्क में घुसी। मैंने उसे देखा तो मैं देखता ही रह गया। वह बला की खूबसूरत लगता था कि भगवान ने उसे बड़ी फुर्सत से बनाया है। मैं उसको घूरे जा रहा था। अभी तक मैंने उसके चेहरे की तरफ नहीं देखा था। तभी एकदम से गले को सही करने की आवाज़ आई। मैं एकदम से वापस होश में आया। माफ कीजिए मैडम, मैंने आपको देखा नहीं। महिला बोली, कोई बात नहीं, लेकिन अब तो देख लिया ना, तो अब तो अंदर जाने दो।
यह कहकर वह मुस्कुराई। मैं भी मुस्कुराया और पहले उसे जाने का प्रस्ताव दिया। वह अंदर गई और धन्यवाद बोला। मैं रोज की तरह अपनी कसरत कर रहा था, लेकिन आज बार बार मेरी नजरें उधर जा रही थी जिधर वह अपनी कसरत कर रही थी। कसम से उसको देखकर मैं बावला हुआ जा रहा था। बस मेरा मन कर रहा था कि इसे अभी खेलने के लिए मना लूं। तब मैंने ठान ली थी कि आज कम से कम इसका नाम और इंस्टाग्राम आईडी ज़रूर पूछ कर जाऊंगा। मैंने देखा कि उसकी कसरत हो गई थी और वह पार्क के गेट की तरफ जा रही है, तो मैंने अपनी कसरत आधी छोड़ी और उसके पीछे चल दिया। जैसे ही गेट के बाहर निकली, मैंने उससे बातचीत शुरू की। मैं एक खुले मिजाज का युवक हूँ, तो किसी से बात करने में मुझे झिझक नहीं होती। मैंने कहा, उस भिड़ंत के लिए सॉरी, आप शायद उस घटना पर ज्यादा ध्यान नहीं देंगी। महिला ने कहा, अरे कोई बात नहीं, हो जाता है कभी-कभी। मैंने पहली बार उसका चेहरा देखा। क्या प्यारी आंखें थी उसकी, मुलायम होंठ, रंग गोरा। सच में वह बहुत सुंदर थी। उसकी उम्र लगभग तीस से बत्तीस की होगी। माथे पर सिंदूर बता रहा था कि शादीशुदा है। सफेद रंग का टॉप, लाल रंग की लेगिंग और हाथ में पानी की बोतल। मैंने अपना हाथ बढ़ाकर कहा, मेरा नाम रवि है और आपका? महिला ने कहा, मेरा नाम शोभा है। हम दोनों ने सभ्य लोगों की तरह हाथ मिलाए। मैंने कहा, आप अंडे खाती हैं? शोभा ने कहा, जी हाँ, क्यों? मैंने कहा, तो बाकी बातें अंडे खाते खाते करें। इतनी कसरत की है तो प्रोटीन लेना भी जरूरी है। यह कहकर मैं हल्का सा मुस्कुराया और शोभा भी मान गई। हम दोनों साथ में अंडे खाने गए और रास्ते में हमारी काफी बातें हुई। उसकी शादी को अभी डेढ़ साल ही हुआ था। उसका पति किसी दूसरी कंपनी में काम करता था। वह मेरे पीजी से दो गली छोड़कर ही रहती थी। वह मेरे बगल वाली कंपनी में ही काम करती थी। फिर आखिरकार हम दोनों इंस्टा पर भी जुड़ गए। मैं बातों में थोड़ा तेज हूँ और शायद इसी वजह से शोभा इतनी सी देर में मुझसे सहज हो गई थी। शायद इसी का उपहार उसकी इंस्टाग्राम आईडी मुझे मिल गई थी। घर आकर मैं नहाया और खाना खाकर उसको मैसेज किया, हेलो, तुम्हारे साथ समय बिताकर अच्छा लगा। तो शोभा ने कहा, हाय, मुझे भी। मैंने कहा, तुम बहुत फिट लगती हो। शोभा ने कहा, धन्यवाद और तुम भी। मैंने कहा, धन्यवाद। शोभा ने कहा, तुम स्पोर्ट्स पर्सन हो? मैंने कहा, हाँ, तुम्हें कैसे पता?
शोभा ने कहा, तुम्हारा शरीर सब बता देता है और शायद मैंने तुम्हें कहीं देखा भी है। मैं जब खेलता था तो मेरे मैच डीडी स्पोर्ट्स पर आते थे। शायद शोभा ने मुझे वहीं देखा होगा। मैंने कहा, जी, मैं क्रिकेट खेलता हूँ। शोभा ने कहा, तुम वही रवि हो ना जो राजस्थान की तरफ से खेलते थे और एक बार उत्तर प्रदेश को बुरी तरह हराया भी था। मैंने कहा, जी, मैं वही रवि हूँ, लेकिन तुमको इतना सटीक कैसे याद है? शोभा ने कहा, मैंने वह पूरा मैच देखा था इसलिए। मैंने कहा, तुम्हारा ऑफिस का टाइमिंग क्या है? शोभा ने कहा, सुबह नौ से शाम छः तक, और तुम्हारा? मैंने कहा, यही जो तुम्हारा है, कल साथ आए। शोभा ने कहा, हाँ, क्यों नहीं। तब मैंने कहा, सो जाओ, नहीं तो तुम्हारा पति शक करेगा कि इतनी रात में किससे बात कर रही है। शोभा ने कहा, अरे यार, ये अभी तक आए ही नहीं, उनको शायद देर हो जाएगी। चलो मैं तो सोती हूँ, अपन कल मिलते हैं। अब मेरी शोभा से अच्छी दोस्ती लग गई थी। हम दोनों अच्छे दोस्त हो गए थे। हम रोज घर साथ आते, कसरत साथ करते, अंडे खाने साथ जाते और कभी-कभी तो सोया चाप भी साथ ही खाने जाते। मुझे थोड़ा पता चल गया था कि शोभा मुझे पसंद करने लग गई है और मुझे भी वह पसंद थी। शायद उससे उसका पति इतना समय नहीं देता होगा जितना मैं देता था, लेकिन मुझे डर था कि कहीं मेरी वजह से इनकी शादीशुदा जिंदगी में कोई लफड़ा ना हो जाए। इसी बीच मैं एक से दो बार शोभा के घर भी गया था। वहां हमने चाय पी थी, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं हुआ। फिर आया वह दिन जिसका मुझे इंतजार था और शायद शोभा को भी। शोभा का पति दो महीने के लिए कंपनी के काम से विदेश गया था। मैंने शोभा से पूछकर मूवी के दो टिकट्स ले लिए थे। वह शनिवार का दिन था। मैंने सोचा कि पहले मूवी देखेंगे, फिर बाहर खाना खाएंगे और कुछ शॉपिंग करके वापस शाम का खाना खाकर आ जाएंगे। मूवी का टाइम सुबह के साढ़े नौ बजे का था। मैंने दो कॉर्नर सीट्स बुक की थी। मुझे कॉर्नर पर बैठकर मूवी देखना अच्छा लगता है, इसलिए। मूवी थी बधाई हो। मैंने अपने दोस्त की बाइक ली और नौ बजकर पंद्रह मिनट हॉल के बाहर पहुंच गए। शोभा क्या लग रही थी। उसने पीला प्रिंटेड कुर्ता, लाल लेगिंग्स, होंठ हल्के हल्के से लाल, आंखों में हल्का सा काजल। मेरी तो उस पर से नजर ही नहीं हट रही थी। वह एकदम कटरीना कैफ लग रही थी। शोभा ने दो बार मुझे आवाज दी, लेकिन मैं उसमें इतना खो गया था कि मैंने सुनी ही नहीं। शोभा कहाँ खो गए सर?
मैंने कहा, तेरे चेहरे से नजर नहीं हटती, नजारे हम क्या देखें। शोभा मुस्कुरा दी। वहां खड़े लोग हम दोनों को पति-पत्नी समझ रहे थे और ऐसे देख रहे थे कि मानो कह रहे हो जोड़ी हो तो ऐसी। मेरे मन में पता नहीं क्या आया, मैंने शोभा के कंधे पर हाथ रखा और उसके माथे पर प्यार कर दी। शोभा थोड़ी चौंकी लेकिन उसके चेहरे पर शर्मीली मुस्कान थी। उसने अपनी हाथ की उंगलियां मेरे हाथ की उंगलियों में डालकर पकड़ा। हम मूवी हॉल में घुसे और ताज्जुब की बात थी कि मूवी हिट थी, फिर भी हॉल काली था। ये शायद हमारे लिए एक नए कल की शुरुआत का इशारा था। हम पीछे वाली कार्नर सीट पर बैठ गए। हॉल के अंधेरे में पर्दे की रोशनी से शोभा का चेहरा चमक रहा था। फिर हम लोग मोबाइल में क्रिकेट का मस्त वाला खेल देखना शुरू कर दिया। खेल देखने में हम दोनों को बहुत मज़ा आ रहा था और हम दोनों काफ़ी तैयार हो गए थे। अब सिर्फ इतने से हमारा मन नहीं भरने वाला था। मैंने शोभा के कान में घर चलने को कहा और वह झट से तैयार हो गई। हम घर के लिए निकले। उस दिन पंद्रह मिनट का रास्ता मुझे पंद्रह घंटे का लगने लगा था। बाइक पर वह बैठ गई लेकिन हमने कोई हरकत नहीं की, क्योंकि हमें क्रिकेट खेलने का था। घर पहुंचते ही मैंने शोभा से कहा, देखो शोभा, ये सब हमारे बीच इसलिए हो रहा है क्योंकि तुम्हारा पति तुम्हें समय नहीं दे रहा है और शायद हम एक दूसरे को पसंद भी करते हैं, लेकिन कहीं ये ना हो कि इससे तुम्हारी शादी टूट जाए और तुम मुझसे शादी करने को कहो। अगर ऐसा है तो हम ये सब नहीं करते हैं। शोभा ने मेरी बात का पूरा समर्थन किया और हाँ में सर हिला दिया। बस फिर क्या था, मैं और शोभा क्रिकेट खेल कार्य शुरू कर दिया। शोभा से भी रहा नहीं जा रहा था और मेरी बल्लेबाजी उसे सहन नहीं हो रही थी। उसकी सांसें रुकने लगी लेकिन मैंने बिना परवाह किए उसके साथ खेलना जारी रखा। करीब 20 मिनट की खेल के बाद में आउट होने वाला था और इसी बीच शोभा दो बार आउट हो चुकी थी। उसकी खेल का काफ़ी अच्छा अनुभव रहा था। सच में ऐसा लगा जैसे मैंने किसी परी के साथ खेला हो। थोड़ी देर बाद मैंने उसे आराम दिया, तब उसे थोड़ी सांस आई। अब हम दोनों ने देखा कि मेरे मोटर से पानी उसके खेत में चला गया। यह देख हम दोनों थोड़ा टेंशन में आ गए। मैंने शोभा को समझाया कि कुछ नहीं होगा। उसके बाद हमने लंच किया और उस दिन शाम तक मैंने शोभा के साथ चार बार क्रिकेट खेली थी। दोस्तों, ऐसी ही मज़ेदार कहानी सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।